हेलो गाइस, बहुत बहुत स्वागत है हमारे Study view के यूट्यूब चैनल्स में आप सभी का। और आज हम देखिए डिस्कस करेंगे भौतिक विज्ञान के वन लाइनर जी के क्वेश्चंस से रिलेटेड 500 क्वेश्चंस को कवर कराऊंगा डे बाय डे। वीडियो को पार्ट वाइज करके सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, सारे क्वेश्चंस को पढ़ जाइए या दूसरी भाषा में कहें तो सभी को रट जाइए, क्योंकि आपके आने वाले examinations like railway group D and assistant loco pilot and other competitive examinations में साइंस की बहुत बड़ी भूमिका होती है। और मैं आपको एक बात याद दिलाना चाहता हूँ कि साइंस रेलवे ग्रुप डी के अगर आप सिलेबस को डेली बेसिस पे देख रहे हैं तो उसमें आप फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी के को ज़रूर देखे होंगे। तो ये फिजिक्स के क्वेश्चंस वन लाइनर क्वेश्चंस है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सारे क्वेश्चंस को रट जाइएगा या याद कर जाइएगा, ठीक है फ्रेंड। जितना भी क्वेश्चंस आपको साइंस से रिलेटेड मिल रहा है सारे क्वेश्चंस को पढ़ लीजिए, क्योंकि साइंस में क्वेश्चंस ज़्यादा आएंगे जो कि सिलेबस के माध्यम से मैं बता रहा हूँ। ओके फ्रेंड, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, सारे क्वेश्चंस को देख लेंगे ध्यान से। हाँ, और एक बात बता दूं फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ शेयर करिएगा अपने फ्रेंड के साथ, लाइक करिएगा और कमेंट करना मत भूलिएगा कि आगे के भी जितने पोर्शंस है उसको जल्द से जल्द मैं अपलोड कर दूंगा, ठीक है। सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा, ताकि जो मैं नेक्स्ट वीडियो डालूंगा अपने Study view के यूट्यूब चैनल्स पे तो उसका आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले क्वेश्चन क्या है, कार्य का मात्रक क्या होता है? कार्य का मात्रक क्या होता है? तो वो होता है जूल। नंबर सेकंड क्वेश्चन, प्रकाश वर्ष मात्रक किसका है? यह है दूरी का, डिस्टेंस का। ओके, उसके बाद देखिए लुमेन किसका मात्रक है? ज्योति फ्लक्स का। लुमेन किसका मात्रक है? ज्योति फ्लक्स का, आप याद रखिएगा। उसके बाद नंबर फोर्थ नंबर क्वेश्चन जो है, देखिए क्यूरी किसकी इकाई का नाम है? क्यूरी रेडियो एक्टिव धर्मिता की इकाई का नाम है। ओके फ्रेंड, चलिए आगे बढ़ते हैं। नंबर फिफ्थ क्वेश्चन जो है, पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है? पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है? वो प्राप्त की जाती है द्रव्यमान। उसके बाद देखिए नंबर सिक्स क्वेश्चन, जल में तैरना न्यूटन की गति के किस नियम के संभव है? जल में तैरना, जल में बर्फ का तैरना या किसी पदार्थ का तैरना जो है वो न्यूटन के किस गति के नियम के कारण है? यह है तृतीय नियम के। ओके, न्यूटन के तीन नियम हैं, ये तीसरे नियम को में आता है। ओके, उसके बाद नंबर सेवन क्वेश्चन जो है, देखिए रॉकेट की कार्य प्रणाली किस सिद्धांत पर आधारित होती है? ये संवेग संरक्षण के नियम पे आधारित, सिद्धांत पे आधारित होती है। ओके फ्रेंड, याद रखिएगा सभी वन लाइनर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सबको एक बार पढ़ जाइए या रट जाइए। सारे क्वेश्चंस आपके आने वाले एग्जाम में काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होंगे। ये अश्व यदि एकाएक चलना प्रारंभ कर दे तो अश्वारोही के गिरने की आशंका का कारण है विश्राम जड़त्व। ओके, चलिए नंबर नाइन जो क्वेश्चन है, कालीन की सफाई के लिए यदि उसे छड़ी से पीटा जाए तो उसमें कौन सा नियम लागू होता है? ये गति का पहला नियम, न्यूटन के गति का पहला नियम नियम में आता है। ओके, उसके बाद देखिए नंबर टेन जो क्वेश्चन, समुद्र में प्लवन करते आइसबर्ग को कितना भाग समुद्र की सतह से ऊपर रहता है? समुद्र में जब प्लवन करते हैं तो आइस आइसबर्ग का कितना भाग समुद्र की सतह से ऊपर रहता है? वन बाई टेन, याद रखिएगा आप। उसके बाद नंबर इलेवन नंबर जो क्वेश्चन देखिए, प्रकाश वोल्टीय सेल के प्रयोग से सौर ऊर्जा का रूपांतरण करने के किसका उत्पादन होता है? प्रकाशीय ऊर्जा की। उसके बाद नंबर ट्वेल्व नंबर देखिए, स्वचालित वाहनों में द्रव चालित ब्रेकों का इस्तेमाल वस्तुतः किस नियम की का सीधा अनुप्रयोग है? यह है पास्कल के नियम का सीधा उपयोग, सीधा अनुप्रयोग है। ओके, नंबर थर्टीन, जब दूध को प्रबल ढंग से माथा जाता है तो उसमें से क्रीम किस कारण से अलग किया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, काफ़ी बार एग्जाम में आए हुए हैं। Okay friends, very very important. तो इसमें से देखिए, अब केंद्रीय जो बल है, जब दूध से प्रबल ढंग से मथा जाता है तो उसमें से क्रीम किस कारण से अलग होता है? ये अपकेंद्रीय बल से अलग होता है। ओके, याद रखिएगा, काफ़ी बार ये क्वेश्चंस आया हुआ है। आगे बढ़ते हैं कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। उसके बाद देखिए नंबर फोर्टीन जो है, जेट इंजन किसका सं, किसके संरक्षण के सिद्धांत पर काम करता है? ये रैखिक संवेग के सिद्धांत पर काम करता है। उसके बाद देखिए नंबर फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन, किसी तुल्यकारी उपग्रह की पृथ्वी के सतह से ऊंचाई लगभग कितनी होती है? छत्तीस हज़ार किलोमीटर। नंबर सिक्सटीन, पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का कितना भाग चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण से सबसे नज़दीक है? एक बटा छः भाग। उसके बाद नंबर सेवनटीन, वर्षा की बूंद का आकार गोलाकार किस कारण से होता है? पृष्ठ तनाव के कारण वर्षा का जो बूंद होता है वो गोलाकार होता है, याद रखिएगा। कपूर के छोटे छोटे टुकड़े जल की सतह पर क्यों नाचते हैं? पृष्ठ तनाव के कारण। ये दोनों पृष्ठ तनाव के कारण होते हैं। कपूर के छोटे छोटे टुकड़े जल की सतह पर नाचते हैं और जो वर्षा की बूंदी है वो आकार गोलाकार गोला हो जाती है, ये पृष्ठ तनाव के कारण होती है। उसके बाद देखिए नंबर नाइनटीन, पानी में लोहे की सुई डूब जाती है लेकिन जहाज़ तैरता है, यह किसका सिद्धांत है? यह है आर्किमिडीज का सिद्धांत। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी। लोहे में, पानी में लोहे की सुई डूब जाती है लेकिन जहाज़ तैरता है, यह किस सिद्धांत पर काम करता है? ये आर्किमिडीज के सिद्धांत पे। इसके बाद देखिए नंबर ट्वेंटी, आर्किमिडीज का नियम किससे संबंधित है? प्लवन के नियम से ये संबंधित है, इससे रिलेटेड है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। ट्वेंटी वन देखिए क्वेश्चन जो है, गुरुत्वाकर्षण में सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन किसने किया? ये किया न्यूटन ने। ओके, याद रखिएगा। उसके बाद देखिए नंबर ट्वेंटी टू, कौन सा एक केजी द्रव्यमान के पिंड पर कार्यशील कार्यशील पर पृथ्वी के गुरुत्व बल का सही मान है? 9.8 एन, ये इसका सही मान है। ओके, उसके बाद देखिए नंबर ट्वेंटी थ्री, एक हॉर्स पावर यानी वन एच पी कितने वाट के बराबर होता है? सेवन फोर सिक्स वाट। 2013 में आया हुआ क्वेश्चन, रेलवे ग्रुप डी में ये क्वेश्चंस आया हुआ है। ओके, उसके बाद देखिए नंबर ट्वेंटी फोर, लोहे की सुई पानी की सतह पर किस कारण से तैरती है? पृष्ठ तनाव के कारण। ये क्वेश्चन पर में भी आपने देखा, इसलिए याद रखिएगा इसको। उसके बाद देखिए एक गेंद को क्षितिज से कितने कोण पर फेंके कि यह अधिकतम क्षितिज दूरी तय कर सके? 45 डिग्री। ओके, उसके बाद नंबर 26, किसने न्यूटन से पूर्व ही बता दिया था कि सभी वस्तुएँ पृथ्वी को ओर गुरुत्वाकर्षित होती है? न्यूटन ने तो बताया ही, लेकिन उससे पहले किसने बताया? ये बताए थे ब्रह्मगुप्त, याद रखिएगा। उसके बाद देखिए 27 नंबर जो क्वेश्चन है, क्रिकेट की गेंद को किस कोण से मारा जाना चाहिए ताकि वह अधिकतम दूरी तक जा सके? क्षितिज से 45 डिग्री के कोण से। ओके, याद रखिएगा आप। उसके बाद देखिए आगे बढ़ते हैं कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। देखिए ऊष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है जिसे कार्य में बदला जा सकता है। इसका प्रत्यक्ष प्रमाण सबसे पहले किसने दिया? ये दिया था रमफोर्ड ने। ओके, रमफोर्ड ने इसका प्रत्यक्ष प्रमाण सबसे पहले दिया था। नंबर 29, किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम बर्फ के दो टुकड़े को आपस में घिस कर पिघला दिया था? डेवी नामक वैज्ञानिक ने। नंबर थर्टीन, वाष्प इंजन में उबलते हुए जल का तापमान किस कारण से उच्च हो जाता है? वाष्प वाष्प इंजन में उबलता हुआ जल तापमान किस कारण से उच्च हो जाता है? बॉयलर के अंदर उच्च दबाव होता है इस कारण से। ओके, नंबर थर्टी वन, ताप युग्म तापमापी यानी थर्मल कपल थर्मामीटर किस सिद्धांत पर आधारित है? ये आधारित है सिबके के प्रभाव पे, ठीक है, सॉरी सीबेक के प्रभाव पे ये आधारित है। उसके बाद आते हैं number thirty two number question, पूर्ण विकिरण उत्ताप तापमापी यानी टोटल रेडिएशन पायरोमीटर किस सिद्धांत पर आधारित है? स्टेफन के नियम पे ये आधारित है। उसके बाद आते हैं नंबर थर्टी थ्री, दूर की वस्तुएं जैसे सूर्य आदि का ताप किस तापमापी के द्वारा मापा जाता है? पूर्ण विकिरण उत्मापी के द्वारा ये मापा जाता है। ओके, तो ये थर्टी थ्री क्वेश्चंस यही लास्ट है इस वीडियो के लिए। आगे के सारे क्वेश्चंस मैं ज़रूर आपके साथ शेयर करूंगा। 500 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, अगर आप सभी को याद कर लेते हैं तो आपके एग्ज़ाम में साइंस के क्वेश्चंस अगर आए तो आप उसमें आसानी से नंबर ला सकते हैं। तो इसी तरह से मैं क्वेश्चन सारे शेयर करूंगा अपने चैनल्स के माध्यम से। और तब तक के लिए दोस्तों इतना ही इस वीडियो में। तब तक के लिए thank you and keep watching.